Pathaan movie का review लेकर दोस्तों हम आ गए हैं आपके साथ। आज ये फिल्म रिलीज हुई है सिनेमा घर में। Salman khan की एंट्री, Shahrukh Khan का दमदार एक्शन और दोस्तों साथ ही साथ इसके एक्शन सीक्वेंस में जॉन अब्राहम का शानदार पंच, यह बनाता है फिल्म को सबसे ज़्यादा खास। और ऊपर से बैकग्राउंड म्यूजिक और शानदार दोस्तों सिद्धार्थ आनंद का एक्शन में डायरेक्शन। फिल्म के अंदर कई सारे अच्छे पॉइंट है और एक आधा ही वीक पॉइंट है जिसको जमकर इग्नोर किया जा सकता है। इस वीक पॉइंट में हम अगर दीपिका का नाम लें तो वो सही होगा, क्योंकि फिल्म के अंदर उन्होंने सिर्फ एक दोस्तों अपनी एक्टिंग को छोड़ के अपने आप को दिखाने का ही काम किया है, बाकी उनका फिल्म के अंदर कोई काम नहीं। लेकिन Shahrukh Khan ने अपनी फिल्म को अपने हाथों संभाला है और बताया है कि srk के दिन अभी गए नहीं हैं और कुर्सी की पेटी अब बांध देनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, रोमांटिक फिल्में करके, जीरो जैसी फिल्में करके अपने करियर को बिल्कुल डाउन लेवल पे ले गए Shahrukh Khan अब एक बार फिर से तूफान की तरह आए हैं Pathaan movie में। और जॉन अब्राहम दोस्तों ऐसे रोल्स में जहां बाइक्स भगानी है, वैसे में खुद को वो पहले ही प्रूव कर चुके हैं। धूम जैसी फिल्मों में वो काफ़ी शानदार दिखते ही हैं। फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक अच्छा है, फिल्म में दोस्तों चेजिंग सीन अच्छे हैं और काफ़ी शानदार तरीके से स्टोरी बिल्ड की गई है। और जो पिछले करियर वो जो इसमें एक्टर्स हैं स्पाई यूनिवर्स के, उनको भी काफ़ी शानदार तरीके से फिट किया गया है। फिल्म के अंदर एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं डाला गया है, फिल्म को ज़्यादा लंबी खींचने का प्रयास भी नहीं, बस पठान की स्टोरी को कवर करते हुए हर सीन में एक्शन डालते हुए फिल्म को आगे बढ़ाया गया है। हालांकि एक दो गाने आपको बीच में खटकेंगे कि फिल्म को स्लो करने की कोशिश करेंगे, लेकिन गाने खत्म होते ही फिल्म एक बार फिर से रफ्तार तेज़ी से पकड़ लेती है। सिर्फ दीपिका का ही कैरेक्टर ऐसा है जो आपको थोड़ा सा कम अच्छा लगेगा, बाकी इस फिल्म के अंदर आपको कोई भी कमी नज़र नहीं आने वाली है। डायरेक्शन हो या फिर एक्शन या फिर एक्टिंग, सभी शानदार है। क्या आप ये फिल्म देखने वाले हैं? कमेंट बॉक्स में बताएं और सब्सक्राइब करें। Dekho Dekho।